The Republican Times, खबर ही नहीं, विश्लेषण भी।
सलाम, नमस्कार, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं Republican Times, मैं रजूर रहमान। बिहार में एक बार फिर भाजपा ने तेजस्वी यादव को बड़ा झटका दिया है। महागठबंधन के तीन विधायक BJP में शामिल हो गए हैं। इनमें कांग्रेस के दो और आरजेडी के एक विधायक शामिल हैं। इसके पहले भी 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट के दौरान भी आरजेडी के तीन विधायक एनडीए में शामिल हो गए थे। आपको बता दें कि एक तरफ जहां तेजस्वी यादव बिहार भर में जनविश्वास यात्रा कर विरोधियों को अपना अपार जनसमर्थन दिखाकर महागठबंधन की ताकत का मुजाहिरा कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ महागठबंधन के विधायक भाजपा में शामिल होकर एक के बाद एक जोड़ का झटका धीरे से दे रहे हैं। जी हां, आपने सही सुना, भाजपा ने एक बार फिर सेंधमारी कर बिहार में कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल को बड़ा झटका दिया है। कांग्रेस के दो और आरजेडी के एक विधायक ने BJP ज्वाइन कर लिया है। तीनों विधायक डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी के साथ नजर आए। कांग्रेस के जिस एक विधायक ने पाला बदला है वह महागठबंधन सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। बताया जाता है कि बिहार में कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के तीन विधायक BJP में शामिल हुए हैं। सम्राट चौधरी ने उन्हें पार्टी में शामिल कराया है। कांग्रेस विधायक मुरारी गौतम और सिद्धार्थ सौरभ ने BJP ज्वाइन किया है, तो वहीं राजद खेमे से संगीता देवी ने अपना पाला बदलकर BJP में शामिल हो गई है। इन तीनों को भाजपा नेता सम्राट चौधरी ने अपनी पार्टी में शामिल करवाया है। कांग्रेस के मुरारी गौतम महागठबंधन सरकार में मंत्री भी थे और चेनारी विधानसभा से विधायक हैं। सिद्धार्थ सौरभ विक्रम विधानसभा से विधायक है और जब और अब पाला बदलकर BJP ज्वाइन कर चुके हैं। और वहीं राष्ट्रीय जनता दल की विधायक संगीता देवी मोहनिया विधानसभा से आती है। देखा जाए तो पिछले कुछ महीने से बिहार की राजनीति में एक के बाद एक भूचाल आ रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का आरजेडी से हाथ छुड़ाना और BJP का एक बार फिर से दामन थामने की घटना के बाद लगातार एक पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में जाने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। आपको बता दें कि बिहार की राजधानी पटना में पटना के गांधी मैदान में तीन मार्च को महागठबंधन की जनविश्वास महारैली होनी है। इस रैली में राजद और राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव, कांग्रेस नेता राहुल गांधी और पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव शामिल होंगे। लेकिन उससे पहले पार्टी के नेताओं का BJP का दामन थामने थामना अच्छा संकेत नहीं दे रहा है। दरअसल बिहार विधानसभा में डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी के पीछे भगवा गमछा लटकाए राजद की विधायक संगीता देवी जा रही थी और उनके पीछे पीछे कांग्रेस के दो विधायक मुरारी गौतम और सिद्धार्थ सौरभ जा रहे थे। मीडिया के सामने तीनों ने कंफर्म किया है कि वो BJP ज्वाइन कर लिए हैं। तीनों विधायक BJP में शामिल हो गए। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार आरजेडी में इस बड़ी सेंधमारी के बाद कांग्रेस के विधायक रामानुज ने तीखी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि पैसे और ताकत के बल पर BJP विपक्ष के नेताओं को खरीद रही है। उन्होंने कहा कि BJP महागठबंधन के नेताओं को डरा धमका कर अपने पाले में ला रही है। उन्होंने भाजपा पर आरोप लगाया है कि वो संविधान का मजाक उड़ा रही है। रामानुज यादव का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा पार्टी विधायकों को तोड़ने के लिए लगातार षड्यंत्र कर रही है। इसके बाद पत्रकारों ने रामानुज प्रसाद से पूछा कि आपके नेता तेजस्वी यादव खेला की बात करते थे तो ये तो आपके साथ ही खेला हो गया है। तो इसके जवाब में रामानुज प्रसाद ने कहा कि हम इसी खेला की बात कर रहे थे, ये खेला ही हो रहा है, लोकतंत्र का चीरहरण हो रहा है। दरअसल नीतीश कुमार जब महागठबंधन से रिश्ता तोड़ के BJP में BJP से हाथ मिलाए तो तेजस्वी यादव ने मीडिया में बयान दिया था कि असली खेला भी बाकी है, जिसमें अंदाजा लगाया गया था कि वे जदयू BJP में सेंधमारी की बात कर रहे हैं। हालांकि ये दावा उनको उल्टा पड़ता दिख रहा है। कहा तो ये भी जा रहा है कि कांग्रेस के अभी और दो विधायक BJP में शामिल होंगे। इसके अलावा आरजेडी के भी कुछ विधायक संपर्क में हैं। हालांकि अनुमानों के आधार पर यह कहना अभी जल्दबाजी होगी, लेकिन जिस तरह से एक के बाद एक महागठबंधन के विधायक अपने पुराने ठिकाने को छोड़कर नया ठिकाना बना रहे हैं, उसे देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि सत्ता के चकाचौंध से दूर रहना विपक्षी दल के विधायकों को गवारा नहीं लग रहा है। ऐसे में अपने बिगड़ते आशियाने को फिर से संवारने में तेजस्वी यादव का जनविश्वास यात्रा कितना सफल होगा यह तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन फिलहाल झटका लगने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है और खेला तेजस्वी यादव तो नहीं दिखा पा रहे हैं, लेकिन भाजपा एक के बाद एक खेला दिखाकर विपक्षी दलों के विधायकों के हौसले को जरूर तोड़ती नजर आ रही है, जो महागठबंधन के लिए सही संकेत नहीं है।